म пять नमस्कार दोस्तों और आपको मरे youtube चैनल शुक्त शुक्राफ मुश्यिणी एड कंपनी नानक ना मम शुक्री कंपनी स्वागस्त भी अधम के लिए मैं तरहें तरहें की business IdaeS लेकर आता रहता हूं लेकिन आज मैं आपके लिए aigsaa business IdaeS लेकर आँ हूं जिसके मार्कित में बहुत ज्यादा बाद है यह हर चैक्टर में हर जगा हर गर्पे से लेकर कोई भी सेक्टर लगा लो हर जगा यह यह यूज होता है मैं पर लेकर आए हूं जिसका नेम है प्रूम में कि बिजनेस जिसको आप ड्राइवल स्कु बोलते हो इस में जो ड्राइब और सब्सक्राइब बनते हैं दोस्तों पूर सव्ताने का कैसे क्या बनता है ब्लैक कोटिंग कैसे होता है गोल्डन कलर कि तक कैसे होता है कहां पर स्क्रू बेचना है, माटीरियल कहां से लेकर आना है, सेल कितने में होना है, आपको मशीन की भी सारी जानकारी, रॉम ट्रियल की, ब्लैक कोटिंग, जिंक कोटिंग, सबी की जानकारी देंगा, अब वीडियो को लास तक जरूर देखना, क्योंकि वीडियो में हर एक आपको कोई फायदमत बात हो सकती है, तो वीडियो को लास तक जरूर देखना, तो ये बिजनस की इतनी डमांड है, कि आप इस बिजनस को करके डेली से 20-25,000 असानी से कमा सकते हो, क्योंकि इसकी इतनी डमांड है, चाहिए 24 गंटे भी मशीन को चलाओगे, तो फिर भी इस मशीन है, इसमें थ्रेट ड़ेगा, और वो है पॉलिशिंग ड्रम, और इसके साथ एक कटर ग्रेंटर भी साथ में लगता है, जो उसके टूल्स को दार लगाने के लिए, शार्प करने के लिए काम आता है, तो सबसे पहले हैडर का काम होता है, यहां पर वायर स्टेंड होगी आगे, यहां से अंतर जाके मशीन आटमेटिक परड़क्शन निकालती जाती है, आपने बस वायर लगानी है, आटमेटिक स्क्रोडल के बाहर यहां पर नीचे गरता जाएगा, तो यह आप देख सकते हैं, यहां पर इसका हैड भी बनेगा, आपने फोर हैड बनाना ह हैं, एक हुआ इसदेगस निकाल जिभी हैड भी और बनेगा के बाद, आपने माध उन डालचे आख सकतोान, जा फेसिता मैटिक सबमूड़ है यहेड बनेगा हैं यही तो नहीं सबते हैड बनेगाब यह बन गया हुँआ कोहीक पाल्शिंग मैं अच जोनाटिक गर भी होगा screw का हैड बन जाएगा और ऐसा screw बन जाएगा इसमें कोई भी टाइप का हैड माइनस के लिए होता है अगर डाऊंट हैट पर माइनस डाल ला है तो इसी मशीन में डल जायगा इसमें तीजर बन गया उसके पॉलिशिंग ड्रम में जाएगा पॉलिशिंग ड्रम में उसके साथ लकडी का बुरादा डलता है उसके होता है जो स्क्रिव के उपर आयल लगा होता है तो आयल रिमूव होने के बाद जितना पी मिट्रियल वहां पे मैं वीडियो देखांगा आपको सभी मेशीन के आपको म लेटेस्ट मॉडल आई पहले होता था मैनुल तो प्रिस लगती थी उपर जिसके था एक आदमी मशीन की उपर खिलारना पड़ता था अगर उसमें आटमेटिक उसने फीड करी जाना है जो पहले पराणे मॉडल होती थी उसमें होता था एक आदमी स्क्रीव को रोगने के लि जाने करें बाद में होती है जैसे यह फीड बर जाएगी आटो कट कर जाएगा जैसे खाली हो एक इसक्रीव आगे कम वहेंगे इसमें तो फिर ऑटमेटिक वाइड़ जागे तो यह आटो सिटम है पूरा इसमें आटमेटिक आगे डाइस लगी होती है आप जैसी डाई लन साथ कैम दूर और इंची तर दक्षा इंची मोड़ल जरुते हैं य को तिर सब्सक्राइब DRU स्काषण या रिद्ट समय सकाथ यो इसे हरे कि वाखने वीड़ जाते हैं उन doğr इंची मोड्ल जलते हैं तो डिय्भाएं के वाधा सब्सक्राइब आपका complete setup हो जाएगा दोस्तों सबसे पहले में आपको हैडर की बीडियों दखाने लगा हूँ अब देख सकते हैं वायर का रोल लगा हुआ है तो वायर का रोल लगा है में अबनियगा है आपने वायर फीड कर देनी है महीन पहले माया है अबने ओस्काला ब्सक्रीव नहीं जाना है उसके बार पोलिशाइंग ड्रम के कि विडियो दिखाता हूं कि इसके पालीजिए जिल्च कि वीडियो घखाता हूं लिए पर हम प्रेले जानुक्ट आक लिए हैं नक़लने को पास को तसको दुझे पूराधा डलता है लकडी का पराधा डालके इसका जो ऑईल होगा ऑईल रिमूव हो जाएगा अब देख सकते हैं इसको ऑईल रिमूव होगे अब निकल गया है अब यह आएगा रोल थ्रेड में यह वाइबरेटर सिस्टम लगा हुए इसमें अपने स्क्रू डाला है यह सैंपल के लिए स्क्रू डाले हुए जैसे यह की बर सकते हूब इसको ऊपर तक बर सकते हैं इसको वाइबरेटर को दो क Якया रहा है यह उपर जेको यह आगे निया ज्यूर्ट यथाए । ऊसर ने यति घुभ जए है आ मकई में ब करें पीशे बंद हो जाता है जिसे लान में कर बर जाएगा पूरे स्क्रू बर जब तो पीशे वाइबरेटर बंद बंद ऊजागा जैसे स्क्रू आगे से खतम होएंगे वाइबरेटर आटो स्टार्ट होजएगा खुद दी इतखिए हमने मशीन स्टार्ट कर दिया अभी इसमें भी बस आपने स्क्रू इसमें वाइबरेटर में डालना है फुली आटमेटिक मिशीन ने खुद काम करते रहना है लोकि इसमें लेबर की बहुत कम जुरूरत होती है एक स्किल्ड आदमी हो एक हैलपर हो तो सारी मिशीन सो परेड़ कर लेता है खुद दी फुली आटमेटिक पर स्कुडू बनके अब निकलता जा रहा है इसमें आपका हैटर में हैटर बन गया पॉलिशिंग ड्रम में पहले इसका और रिमूव हो गया पॉलिश भी हो गया साथ में और टूडी भी डल की यह त्रेड भी डल गया अब देख सकते हैं बहुत इजी परसेस है फुली आटमेटिक मेशीन है कोई भी आटमी चला सकते है इसको बहुत इजी परसेस है यह कुछ आपको मैं रेनिंग प्लांट दिखाने लगा हूँ यह देखी जैसे रेनिंग सैट अप लगा हुए पूरा कम्प्लीट इसने 10-20 मिशीन लगा हुए है यह और सैट अप लगा हुए है इसमें भी आप देख सकते हैं कितने हैडर लगे हैं कितने रोल त्रेड में अभी आप pump для ऩरग फमादा लगा हुए है इसमें अपने इसने ही लाट लगा हुए है इसमें आपने अपने रेटमेnd प्लांट लुग पारइन प्ल्लाव सारा इनिपर ब्लाबाला उनोग लगा हुए सारा में देखू कितनी मशीन लगे ही है और बहुत लोगों के सफ शुलाब होते हैं कि स्कूरू तो बनके इसको बलैक कैसे करें बलैक करने के लिए दो पर चैस होते हैं एक तो होता है complete plant लगाना उसमें आपका हो जाएगा उसमें furnace आएगी heat treatment plant आएगा कोई भी लगा सकता है वैसी जो बड़ा प्लांट होता है कम प्लांट में होगा ऐसा drum special drum बनेगा वो उसके नीचे heat burner लगे होते हैं उसकी में आपको वीडियो दखाऊंगा आपको जो ड्रम के नीचे हीट करके कटिंग वायल में डालोगे केमिकल में तो आटमेटिक हाड़ ब्लैक वीडियो दखाऊंगा को समय लग जाएगी कैसे कह रहा हूं दोस्तों यह ब्लैक कोटिंग का परसाइस है आप देखो यह बर्णर लगा हुए नीचे उपर ड्रम गूम रहा है तो स्क्रू जैसे बनके रोल थ्रैट से बनकर आएगा तो अकर ब्लैक कोटिंग करनी है आपने तो इसमें आपको बस इतना करना है ड्रम में डालके उसको पर सूजें बस 20 अधा गंटाग हें नीचे से हेट से वहट भी और जाएगा हीट वोने के बाद चूब साफने कटिंग ऑले हुए जाली है कैमिकल में डालो गे तो अटमेंटीक हारड भी हो जाएगा बिलैक भी हो जाइगा तो यह दोस्तों रस्क्रत में इसमें क्रूट चिसाइब चैमिकल में डालिंग आए गा कितना बढ़िया ब्लैक कोटिंग फिल गया ब्लैक कोटिंग वियुन 지금까지 कोटिंग अब आंप कोको कोई ब्लैक में कोटिंग कर सकते हो दोनों दो GBT जाएगे पोड़े डिन्या बनका में पानी में इसको पहले पानी में साफ करते हैं मियुत-ड्रम में उसका फ़ला होता है तो के साथ स्क्ली चिर्व को साफ करते निचे यह लुगो जब दाल गया तो अपने जिसमें जिवालेजी कोटिंग होगी। उसमें ड्रुम कोटिंग होगी। जिवालेजी केजी के बैरल होता है। उसमें आदे घंटे में 50 kg के प्रड़क्षन हो जाती है। छो इसको डियर में ढाल दिले ने आगर नइता हैं तो यह चेकल ऑपने जीन कोटिंग वहरं उसके ऊपर आपने गोल्डन कोटिंग वहा है तो चै lr उसीज़े जिटाब हों दो रियल इसे तीन इप के चलती है ज्यादा चार टाइप की उती है गोल्डन और एक ब्लू कोटिग होती ऐख कोक्वायग हो दो दूस कोटाफिश करने और ब्लू टाइप की कोटिशЗक सापका के अर्प लग कोड़न नग तो आटमेटिक उसका जो सारा पानी होगा निकल जाएगा तो उसके अगा आपके जो स्कुरू होगा मार्किट में सेल होने के लिए रेडी हो जाएगा दोस्तों यह देखिए अप यह लॉम्ट एलाइसे स्कुरू मशीन बनके तो ऐसा देखता है पहले इस सबसे पहले स्कुरू हाएगा इसको ड्रम में डालेंगे ड्रम में डालके वाश करते हैं पानी से तो यह पानी जो होता है रिसाइकल होता रहता है यह देखो वाश हो रहा है वाश होने के बाद देखो स्कुरू कुछ ऐसा दिखेगा यह जैसे ड्रम से निकाला है स्कुर आजिए में के समस्गी को लंग को है मसे एकन्स को डालके बस निकालेना आइसको रखने जादी ज्यारने रखते स्वाधर समय नहीं रखते सको इसको पस ड्रव में डाल सो निकाल निकाल दिया बस तो कि निकाल करें और सिह पर फिर से prominent साफ करके इसको जो जिंक बैरल होता है डरम होता है जिसदिए डिलेगा उसमें डोल देना है अभी देखता देखो दिखाऊंगा मैं आपको यह देखिए इन्होंने जो पहले जिंक हुआ हुआ है उसको निकाल लेंगे उसके बाद जो अभी जो एसीड में डाल के लाए हैं उसको इसमें डाल देंगे स्क्रीू को इस जिंक को किया हुआ ही निकाल लिया नहीं और जो दूसरा जूश्टे जिंक करना है वो ड्रम में डाल देंगे और यह थे देख़ेंगे अब जू जिंक हुआ है उसको डाल देंगे अंदर यह देखिए आप एक ड्रम की कैपसेटी पचास केजी की कैपसेटी होती है एक ड्रम की है इसको आधा गंट यह मैं जो कैमिकल उता है मिल्ड कैमी कि इसमें टिन्क एश फीर्ड लगी विजिन प्लेट आधा गंट यह से गूमता रहे है अदे गंटे में 50 art कीजी माल इंक सिंग कर देते हैं अगर आप âmین ऑगर गुल्डान कोटिंग करनी है तो इसको आपको गॉल्ड weapons डालना पड़ेगा यह दो भी गॉल्डनने कोटिंग करनी है तो गोल्डन कलर में डालेंगे दीकिए अपने नगे डाला मैं तो इकुरूंस हाड़ा अगर विए रएसे 1977 म को दैना और जिम्हों रहेगा और करना उपर तो करण वाली कैमिकल में ताल दो बस उस क्रू बनके ृड़ी और बनके में ढूंच इ Brave DU समूंच में में डाल दीया अब इक यूदिता इस में इन्मिल pajamasлет यजिए पाने लगा हो कोई की केमिकल वचा है तो सारह निकल करोदे बूर्ज बनके सूख जायगा अब इसको इन्हुनने बोटी में डालके मार्कीट में केसे लिए सकते हो मुझा यह ले दिए बोरी में डाल देना ने तो इसको मारकीद में सेल सकते हो बहुत ऊजिस्वत परकाइस आद में लगा सकता है सको एक तो यह टाइप हो जाती है एक यह टाइप होती है कि अगर आपने कोई भी प्लान्ट नहीं लगाना साथ में सिर्फ यह स्क्रीव की मशीन लगा रहे हो तो आपको से इस मौलड़ ही पई लोग होते हैं सिर्स जिंग का ही काम करते हैं ब्लैक गाइग प्रेटी तो आप उनको प्रीट सुक्रूब ना रहे हैं उनको दो वह जिंक कोटेंगे आपको दे देंगे कुंकि बहुत सारे जो लोगों होते उन्य सिर्फ इसी डेंगा प्लैक कोटिंग प्लांट लाइए प्लान लगा आ तो अब जो भी मिट्रीयल बना रहे हो उनको दो ही बात करते हैं इस प्राइम तरह कोई हमेर विब्क बढ़े अगर आपने पर … है तो लगेगी अगर आपने माइनस वाला बनाना है तो उसमें आपके चल जाएगी तो आपका हैड नहीं सही बनेगा इसलिए लगती है स्क्रूब नाने के लिए कोई भी स्क्रूब लगती है तो यह वायर आपका 50 रपे से से लेकर 60 रपे के इन बेट विन आजाती है एक ज्यादा होती रहते कभी चालिस लिए कभी 65 हो जाती है तो प्राइज का डेली का जो होता है इसका डेली का प्राइज होता है तो इसको आप मुछीन को डेली भी अगर चला देओ तो आप मिल्की शानी से 20-25,000 कमा सकते हो क्योंकि बहुत प्रॉटाइबल बिजन्स है इसको अपने सेल कहां पर करो इसको आप हारे की होलसेलर होते हैं कि कोई भी कॉंट्रैक्टर है कोई सब्सक्राइब तक Kdes ajudar लग्ता है कोई भी बिन यूफ कोई वेपन आ रहा हो Olsales लगता है तो इसके साथ आप वायर नेल मशीन भी लगा सकते उसी के साथ कि जो अपने अलग जगह ने बेचने जाना वो जितने जो अपने पेले किसी को दे रहे हो हाड़वेर होल सेलर कंट्रेक्टर उन्हीं को उन्हें उन्हें वहीं सेम मटेरियल उठा लेना है क्योंकि एक ही लाइ अगर कोई भी आदमी मशीन को बाय करना चाहता है तो नीचे दिये के नंबर पे आप कॉल करें वाटसाइप मैसिज करें और मेशीन बूकिंग करें बूकिंग करने के बाद विदिन 15-20 डेस मेशीन आपको डिलिवर हो जाएगी और अगर आपको बिजनस के बारे और भी को आप नीचे दिये के नंबर या कॉल पर वाटसाइप परके वाटसाइप मैसी करो हमें ये मशीन चाहिए तो उसकी आपको उसी तुरंद आपको डिटेल्स चाह रहेंगी आप इस बिजनस को शुरू करने के लिए बैंक से लोन भी ले सकते हैं हम आप प्रप्रटेशन प्रवाइड करवा देंगे सरकार के बहुत सारे स्कीम जाया हैं आजकल PME, GMSME उसके तहत आप लोन लेकर बिजनस को शुरू कर सकते हैं क्योंकि सरकार आजकल स्टार्टक्स के लिए बहुत सारी इसने स्कीम नकाली हुई हैं तो उसी स्कीम से का फायदा ठाते हूं आज बिजनस शुरू करो तो बहुत बढ़िया होगा आपके लिए बिजनस करोगे तो बहुत बढ़िया है आपने मारी वीडियो लाज तक देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबा लिजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अफ्लोट किये जाएंगे उसकी सूचना आपको दोस्तो इस वीडियो में इतना है मुईत करता हूं कि अपनी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना पूले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनस आइडियास पूंचे सबसे पहले आपके पूश्चना आपके पूश